दोस्तों, मुझे पिछले कई दिनों से बहुत सारे लोग पूछ रहे हैं कि भाई हमने रिफर्बिश्ड फोन्स लेना चाहिए या नहीं। तो इस video में मैं आपको बताने वाला हूं रिफर्बिश्ड फोन्स किधर से बाय करने चाहिए, कैसे बाय करने चाहिए, क्यों बाय करने चाहिए, क्या ये डील्स अच्छे होते हैं, क्या आपने खरीदने चाहिए। और दोस्तों साथ में ये भी बताऊंगा कि भाई अगर यूज्ड फोन, रिफर्बिश्ड और यूज्ड फोन्स अलग होते हैं, इन दोनों में डिफरेंस क्या है। सबसे पहले तो रिफर्बिश्ड फोन्स आप क्यों बाय करते हो? क्योंकि अच्छे डील्स मिलते हैं। वही फोन की प्राइस नए की होती है ज्यादा और रिफर्बिश्ड की होती है कम। लेकिन कम क्यों होती है? क्योंकि रिफर्बिश्ड फोन्स जो होते हैं वो नए होते हैं, पहले तो नए होते हैं, वो नए खरीदता है कोई और फिर उसमें कुछ फैक्ट्री प्रॉब्लम आ जाता है, मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट आता है, तो जिसने खरीदा है वो भेज देता है वापस और फिर नया एक्सचेंज में मिलता है उसे। लेकिन वो जो फोन भेज दिया गया होता है वापस, उसे जो मैन्युफैक्चरर है वो करेक्ट करता है, वो जो डिफेक्ट होता है उसमें जो प्रॉब्लम होता है वो रिजॉल्व करता है और फिर से वो बेचने को ऑनलाइन डाल देता है। उन फोन्स को कहते हैं रिफर्बिश्ड फोन्स। लेकिन जैसे मैंने कहा, जब भी कोई भेजता है फोन तो वो नया होता है, वारंटी पीरियड में होता है, generally out of the box निकालने के बाद ही चालू नहीं होता है। तो ऐसे भी फोन्स होते हैं जो ब्रांड न्यू होते हैं, सिर्फ कुछ डिफेक्ट आ जाता है उसकी वजह से वो भेजे जाते हैं। तो एक लाइन में अगर आपको बताऊं तो रिफर्बिश्ड फोन्स नए ही होते हैं, लेकिन एकदम नए जब होते हैं तो कुछ डिफेक्ट, एक सिंगल डिफेक्ट आता है, बैटरी का आता है, डिस्प्ले का आता है, कुछ डिफेक्ट आता है, और वो जो करेक्ट करने के बाद जो फोन होता है वो रिफर्बिश्ड फोन होता है। तो आपने इन्हें खरीदना चाहिए या नहीं, it depends. अगर अच्छी डील मिली आपको तो आपने खरीदना चाहिए। आजकल तो वेबसाइट्स हो गए हैं, Amazon के ऊपर सर्टिफाइड रिफर्बिश्ड मिलते हैं जिसके ऊपर वारंटी भी होती है। इसका मतलब Amazon सर्टिफाई करता है कि जब आप ये फोन खरीदोगे तो चलेगा। साथ में वो 3 से 6 महीने की वारंटी भी देते हैं। नए फोन्स में 1 साल की होती है, लेकिन इसमें 3 से 6 महीने तक होती है, कभी कभी 1 साल की भी होती है नया फोन होगा तो। बेसिकली उस हिसाब से प्राइस रखी जाती है। तो अगर आपको समझिए 15,000 का फोन नया आप ले रहे हो तो आपको 12,500-13,000 में एक रिफर्बिश्ड फोन मिलेगा। I think it is a good deal. लेकिन सभी डील्स जो होते हैं रिफर्बिश्ड के वो इतने अच्छे नहीं होते। आपको फाइंड करने पड़ेंगे कि भाई किसमें कितना पैसा आप बचा रहे हो और उस हिसाब से आप लोगे। याद रखिए, फिर से कहता हूं कि ये नए फोन्स होते हैं, लेकिन एक आध डिफेक्ट की वजह से उन्हें वो ठीक किया जाता है। नो वरीज, 2-3 हजार सेव होते हैं। वैसे दोस्तों आगे बढ़ने से पहले अगर आप नए हो इधर तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, साथ में बेल आइकन को बजाना मत भूलिए। लेकिन दोस्तों एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है, आप जब भी रिफर्बिश्ड फोन खरीदोगे तो एक अच्छे पोर्टल या फिर अच्छे ऑनलाइन वेबसाइट से खरीदो, जैसे Amazon, जैसे Flipkart का 2Gud.com है। तो ये दो वेबसाइट्स नामी वेबसाइट्स हैं, ये आपको चीट नहीं करेंगे। ऐसे बहुत सारे दूसरे वेबसाइट्स होते हैं जो रिफर्बिश्ड के नाम पे आपको यूज्ड मोबाइल जो होते हैं वो बेचते हैं, तो उसके बारे में आपको ध्यान रखना चाहिए। अच्छे वेबसाइट से ही खरीदे रिफर्बिश्ड फोन्स। अब एक रिफर्बिश्ड फोन खरीदते समय क्या क्या ध्यान रखना चाहिए? सबसे पहले तो ज्यादा पुराना फोन मत खरीदिए।
जैसे अगर OnePlus का अभी OnePlus 6T आ गया है, अगर OnePlus 6 है, OnePlus 5T है, OnePlus 5 है, ठीक है, लेकिन अगर आप OnePlus 2 या OnePlus 3 वगैरह रिफर्बिश खरीदते हो तो I don't think it's a good idea, क्योंकि वो जो फोन्स है उस प्राइस में आपको नए फोन्स अच्छे मिल जाएंगे। OnePlus के नहीं मिलेंगे लेकिन दूसरे आपको अच्छे मिल जाएंगे। तो ये आपको ध्यान रखना है। एक साल, एक डेढ़ साल से ज्यादा पुराना फोन अगर लॉन्च हुआ होगा तो आपने नहीं खरीदना चाहिए। ये सबसे पहला मैं आपको सजेशन दूंगा। ये वीडियो अगर अच्छा लग रहा है दोस्तों तो एक लाइक करके हमें जरूर बताइएगा कि इसका फायदा हो रहा है आपको। दूसरी बात, जनरली आप अगर रिफर्बिश खरीद रहे हो इसका मतलब आपको पैसा बचाना है, तो हाई एंड मोबाइल्स आप मत खरीदिए। इसका मतलब 25,000 रुपए के ऊपर के जो होते हैं, I don't think अगर 25,000 आप खर्चा कर सकते हो या उससे ज्यादा खर्चा कर सकते हो, इसका मतलब 2-3 हजार और डाल के नया ही ले लो, रिफर्बिश मत लो। लेकिन अगर ये मिड रेंज के होंगे, एंट्री लेवल के होंगे, 10,000 का फोन आपको 7-8 हजार में मिल रहा है, so you are doing something like 20-25% savings, which is a good deal. अब बढ़ते हैं यूज्ड मोबाइल की तरफ। रिफर्बिश जो होता है, जैसे मैंने कहा आपको पता है, यूज्ड यानी किसी ने यूज किया हुआ है 1, 1.5, 2 साल तक और उसके बाद में आप ले रहे हो। ये ऑनलाइन कभी भी नहीं खरीदना चाहिए। Used mobile I will say do not buy it, क्योंकि जब तक आप देखोगे नहीं, इस्तेमाल नहीं करोगे, यूज नहीं करोगे, उसका ओएस नहीं देखोगे, उसकी कंडीशन नहीं देखोगे, आपको पता नहीं चलेगा। So I will tell you, used mobile होगा तो मत खरीदिए, सर्टिफाइड रिफर्बिश्ड होगा तो खरीदे। और दोस्तों एक वार्निंग, स्पेशली ये जो क्लासिफाइड वेबसाइट्स होते हैं, OLX, Quikr, इसके ऊपर आप मत खरीदिए। बहुत बार ऐसे OnePlus 5 5,000 रुपए में, कभी भी अगर कोई डील बहुत ही ज्यादा अच्छी होगी इसका मतलब वो कंप्लीटली खराब है, फेक है, बिल्कुल उसके पास देखिए भी मत। याद रखिए, anything that is too good to be true is not true. और एक लास्ट बात आपसे बोलनी थी, जब भी आप Refurbished Smartphones खरीदते हो तो उसमें जो भी बॉक्स के अंदर एक्सेसरीज आते हैं वो आप चेक कीजिए। चेक कीजिए यानी क्या क्या दिया है, बॉक्स कंटेंट्स क्या है, ये पढ़िए, उसके बाद में लीजिए। सभी होने चाहिए। बहुत बार ऐसा होता है कि रिफर्बिश्ड फोन्स के साथ कुछ कुछ एक्सेसरीज नहीं आती है, ये ध्यान रखिए। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही बताना था। अगर और भी कोई सवाल है आपको यूज्ड फोन्स के बारे में, रिफर्बिश्ड फोन्स के बारे में, किसी वेबसाइट के बारे में, तो जरूर हमें कमेंट सेक्शन में पूछिएगा। मैं जरूर कोशिश करूंगा उस सवालों के जवाब देने की, स्पेशली हमारा जो हैशटैग आस्क अरुण एपिसोड होता है उसके अंदर। चलिए दोस्तों, इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो तक कीप ट्रैकिंग।